Sushant Singh Rajput की मौत के 1 साल और 11 महीने बीत जाने के बाद Kiara Advani ने एक बहुत बड़ा सीक्रेट खोला है। इस सीक्रेट को सुनकर उन तमाम लोगों की आंखों से आंसू बहने लगेंगे जो सुशांत को आज भी बेइंतहा प्यार करते हैं। सुशांत और कियारा ने एक साथ film MS Dhoni the untold story में काम किया था। ये फिल्म दोनों के करियर की पहली सुपरहिट फिल्म थी। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान सुशांत और कियारा ने एक साथ बहुत वक्त गुजारा। अब सुशांत की मौत के इतने दिनों बाद कियारा ने बताया है कि सचमुच सुशांत एक ऐसी ही शख्सियत थे जिन पर बायोपिक बननी चाहिए। The Ranveer show podcast में कियारा ने कहा, हम औरंगाबाद में शूटिंग कर रहे थे और हमने रात 8 बजे पैकअप किया होगा। हमारी सुबह 4 बजे फ्लाइट थी। तभी मुझे सुशांत के साथ वक्त बिताने का मौका मिला और हम बातें करने लगे। वो अपनी जो जर्नी बता रहे थे वो काफ़ी दिलचस्प थी। उन्हें कैसे धोनी की फिल्म मिली, उनकी ज़िंदगी की कहानी एक बैकअप डांसर से लेकर एक इंजीनियर होने तक, और उनके पास हमेशा पढ़ने के लिए बहुत किताबें होती थी। वो बहुत क्रिएटिव दिमाग के थे। सुशांत की पूरी बात सुनने के बाद मैंने उनसे कहा था कि तुम्हारी लाइफ की जर्नी इतनी खास है कि तुम पर बायोपिक बननी चाहिए। कियारा ने बताया कि जब सुशांत धोनी पर फिल्म कर रहे थे तो उनके पास एक बुकलेट थी जिसमें धोनी से पूछे गए सवाल और उनके जवाब थे। सुशांत ने धोनी की पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ पर बहुत गहरी रिसर्च की थी और इसी वजह से वो पर्दे पर धोनी का किरदार इतनी बखूबी तरह से निभा पाए। कियारा ने बताया कि सुशांत शूटिंग के दौरान सिर्फ 2 घंटे ही सोते थे और अगले दिन सेट पर फुल एनर्जी के साथ आते थे। कियारा ने कहा कि सुशांत का कहना था कि इंसान के लिए सिर्फ 2 ही घंटे की नींद काफ़ी है। MS Dhoni ही वो फिल्म थी जिसने सुशांत को बॉलीवुड के बड़े स्टार्स के बीच लाकर रख दिया था। सुशांत के बारे में कई ऐसी बातें हैं जो आज तक लोगों के सामने नहीं आ सकी हैं। वो बॉलीवुड के सबसे टैलेंटेड एक्टर थे और इस बात पर बिल्कुल शक नहीं किया जा सकता। फिलहाल कियारा के इस खुलासे पर आप क्या कहेंगे? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।